राम राम तो मित्रों नमस्कार दोस्तों सभी को गुड इवनिंग और सभी को राम राम कुछ खबरी जैसा कि आप देख रहे हैं कि कुछ खबरी राजस्तान पुलीस बरती 2023 कब होगी इसकी विग्यपती जारी ये आप सभी को बड़ा इंतजार है दोस्तों इसका आपको बेसबरी से इंतजार है लेकिन आपके सामने में बता दूँ कि दस तारिक को जो CET Senior Secondary Level का जो नोटिपिकेशन जारी हुआ है उसे देख कर आप सब के होस उड़ गए होंगे मुझे पता है क्योंकि मैंने भी CET का सलेबस देखा है राजस्तान पुलीस का जो पहले सलेबस था दोस्तों वो अपने आप में एक अथा समुद्दर की तरह था लेकिन बोर्ड ने और राजस्तान सरकार ने कुछ सोचे समझे बिना ही CET को इसमें सामिल कर लिया तो अपन मुद्दों पर हम कि कब तो इसकी विग्यपती जारी होने वाली है और क्या CET से वापिस बार निखाल दिया जाएगा इन सामुद्दों पर आज मैं आपके सामने चर्चा करने वाला हूं तो पटापट से आजाईए और मैं आपको बता दूं दोस्तों मैं आपको बता कि आप सब के होस अवस से उड़े हुए हैं और मुझे जहां तक पता है मुझे जहां तक पता है सरकार ने राजस्तान पुलीस के जवानों के साथ में एक तरह से एक अन्याय किया है दोस्तों अगर हम इसके सलेबस की बात करें तो इसका सलेबस पहले से ही कम नहीं था और उसके बावजूद भी इन्होंने राजस्तान पुलिस की बढ़ती को CET में सामिल करवा कर इतना लंबा चोड़ा सलेबस भर दिया है कि एक नोजवान बच्चा पुलिस की नोकरी को सबसे छोटी नोकरी, एक छोटा कंपेटिशन मानकर तयारी करना वहीं से स्टार्ट करता है गाउं के जो बेरोजगार चातर होते हैं, जो गाउं के बेरोजगार युवा होते हैं, वो तैयारी करने के लिए सबसे पहले गाउं में से उठके आते हैं और आके यहाँ पर कमरा किराया का लेते हैं उसके बाद में वो कोचिंग करते हैं तो उनकी पहली जो सीडी होती है तैयारी करने की वो राजस्तान प्लीस की ही होती है क्योंकि वो राजस्तान पुलिस की बढ़ती से ही तयारी करना स्टार्ट करते हैं क्योंकि मुझे पता है जब मैं जेपूर पहली बार आया था तो मैंने भी सबसे पहले राजस्तान पुलिस की प्रिक्सा की तयारी की थी क्योंकि गाउं से जो बालक यहां पढ़ने के लिए आता है तो उसके लिए सबसे छोटा competition वो राजस्तान पुलिस की बढ़ती को मानता है और ऐसा ही आप सब करते आएं हैं और ऐसा ही चल रहा था अचानक से क्या होता है कि इस बढ़ती को समान पातरता फ्रिक्सा CET में जोड़कर CET में इसे जोड़कर आपके साथ अन्याय कर दिया जाता है तो आज हम इस पे चर्चा करेंगे कि क्या इस बढ़ती को CET से बाहर निकाल दिया जाएगा अथवा नहीं और इसकी विग्यपती कब जारी होगी तो आजाईए आज हम इस विशे पर चर्चा करने वाले हैं तो देखिए दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि हम हमारा जो आजगा मेन मुद्दा रहेगा वो मैंने बता दिया कि सबसे पहले तो हम आज बढ़ती को लेके चर्चा करेंगे कि ये बढ़ती कब आएगी 2023 राजस्थान प्लीस राजस्थान प्लीस 2023 की जो बढ़ती है वो कब आने वाली है तो अपना आज का विशे रहेगा राजस्थान प्लीस बढ़ती 2023 की विग्यपती और ये बढ़ती कब आने वाली है ये बढ़ती कब आने वाली है तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे CET के मुद्दे पर देखिए आप सबको पता है राजस्थान प्लीस का सिलेबस पहले सी एक लंबा चोड़ा और अपने आप में एक प्रिपूर्ण सिलेबस था अपने आप में एक प्रिपूर्ण पाट्टे करम था जिसमें आपके रिजिनिंग भी सामिल थी बाद में अभी 2021 की वेकेंसी में आपके उसमें कम्प्यूटर विशे को शामिल कर दिया गया इसमें एपनी राजस्तान की इतिहास है कलासंस करती है इसमें आपका राजस्तान का भूगोल है राजस्तान की अर्थवेवस्ता है साथ ही साथ में इसमें भारत का जिके भी है जिसमें भारत का इतियास है भारत का भूगोल है विशू से संबंदित भी इसमें भूगोलिक टोपिक जुड़े हुए हैं इसमें करन टपेर आपका सामिल है इसमें विज्ञान भी से देनिक सामान ने विज्ञान को भी सामिल किया गया है तो बताईए आप खुद ही बताईए इसमें क्या बाकी रह गया था इस सेलेबस में कौन सा सब्जेक्ट सामिल नहीं था लेकिन अभी जैसे ही CET का सेलेवस आया तो इनोंने इन सबजेक्ट के अलावा CET में इनोंने हिंदी, इंग्लेज, मैथ और साइंस इन चीजों को और जोड दिया है तो राजस्तान प्लिक्स का जो विधारती था, जो तयारी करता था, वो रिजनिंग सबजेक्ट को बड़ी मुश्किल से तयार कर पाता था उसके सामने अब पूरी मेथ जिसमें एडवांस ले लो आप, बीज गनित ले लो आप, अंक गनित ले लो पूरी गनित को इसमें जोड दिया गया है तो उस बालक के साथ में एक तरह से अन्याय है, लेकिन अभी दस तारिक को जो कलेंडर जारी हुआ, उसमें उन्हों इस फश्ट कहा है कि जो राजस्तान पुलिस की बढ़ती होगी, वो CET के आदार पे होगी अब हम चर्चा करते हैं इस पर क्या इसको बाहर निखाल दिया जाएगा, तो देखिए मैं बता दूँ, बाहर निखालना तो एक बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन अगर चातर संगठन मिलकर सभी चातर कुछ अभियान चलाते हैं, तो इसका कुछ मुद्दा हल हो सकता है अब ही तक जहां तक मेरे को पता है 99% CET करवाएगा राजस्तान पुलिस से पहले, अगर बाद में कोई चातरों के हड़ताल होती है, कोई अभियान चलाया जाता है उनके द्वारा तो फिर 1% चांस बनते हैं, नई तो CET आपको देनी ही पड़ीगी और उसे किलियर करने के आप राजस्तान पुलिस की बढ़ती देख सकते हैं, अब हम चर्चा करें नई वेकेंसी कब आने वाली है, तो देखिए दोस्तों राजस्तान पुलिस की जो नई वेकेंसी है, राजस्तान पुलिस की जो नई बढ़ती है, अभी 2021 की जो बढ़ती थी राजस्तान पुलिस क उस बढ़ती के अभी फिजिकल चल रहे हैं अभी उनके फिजिकल कम्प्लीट नहीं हुए हैं उनके फिजिकल की डेट आ चुकी है पहले उनकी सारीरिक दक्सता प्रिक्षा होगी उसके बाद उनके मेडिकल लिये जाएंगी फिर मेरिट लिस्ट आएगी और उसके बाद में वो भड़ती complete होने के बाद में राजस्तान सरकार या किसी भी गवर्मेंट का एक रूल रहता है कि जब तक समान पदों वाली कोई भड़ती चल रही है और वो complete नहीं होती तब तक नहीं विग्गेपती जारी नहीं की जा सकती है अते है 2021 की जो वेकेंसी आई थी अभी इसकी प्रिकरिया पूर्ण नहीं हो पाई है जब इसकी प्रिकरिया पूर्ण हो जाएगी तो जल्दी ही सुनने में आ रहा है कि 7000 पदों के लगबग राजस्तान पुलिस की नहीं बढ़ती आपको देखने को मिलेगी लेकिन आपके सामने सबसें बड़ा संकट है CET अते है मैं आपको कह दों कि जिस भी भाई को जिस भी विदार्ती को जिस भी छात्र को राजस्तान पुलिस की तयारी करनी है तो वो आज ही तयारी में जुट जाएं नहीं बढ़ती का इंतजार नहीं करें क्योंकि उन्हें मुखे बड़ती प्रिक्सा में बेठने से पर ले एक CET की प्रिक्सा के 15 गुणे विदार्तियों में अपने आपको काउंट भी करवाना होगा अतै CET की जो आपकी Senior Secondary Level की CET की प्रिक्सा है वो फरवरी में आईजित की जाने वाली है और अभी अक्टुमबर का महिना चल रहा है अतै अक्टुमबर आदा गया, नौंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी आपके सामने चार महिने और काटपीट के में बोलूं तो आपके सामने दिवाली भी आपका कुछ टाइम खा जाएगी क्योंकि दिवाली सरपे है इस परकार में कहूं तो आपके सामने केवल तीन महिने का टाइम है रास्तान पुलिस की बढ़ती में बेटना है, इसकी बढ़ती प्रिक्षा की एक्जाम देनी है तो आपको अभी CET की तयारी में जुट जाना है जब तक आप CET की लिए नहीं कर पाएंगे, तब तक आप पुलिस की बढ़ती नहीं देख सकते हो अगर इस CET में आपका प्रिणाम या आपका इसकोर अच्छा नहीं रहा तो मैं बता दूँ कि एक साल तक आपको फिर दूसरी CET के लिए इंतजार करना पड़ सकता है क्योंकि CET के नोटिपिकेशन में इस पश्ट लिखा हुआ है कि कम से कम, कम से कम एक बार तो साल में आईजित करवाएगी करवा भी सकती है अधिक लेकिन मेरे मानना जांतक है अगली CET आते आते एक साल का समय निकल ही जाएगा और चुनाव भी है दिसंबर 2003 इसमें राज़तान विजानसबा चुनाव है उसके बाद पताने कब बढ़ती आए, क्या हो अते मेरा आप सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है कि जिस भाई को भी रास्तान पुलिस की तयारी करनी है या और कोई बढ़ती की तयारी करनी है जो आने वाली है, जो CET के नोटिफिकेशन में दी हुई है तो वो आज से ही सब कुछ छोड़ कर तयारी करने लग जाएं तयारी करने का जो सही तरीका है उसके लिए मैं आपके लिए एक अगला वीडियो बनाऊगा जिसमें सुरू से लेकर अंत तक बिलकुल आपको तयारी के बारे में शटिक और इसपश्ट व्यक्या के साथ में समझाया जाएगा लेकिन इस वीडियो में मेरा इत्ता ही कहना है कि आप अप अपने आप से पूछिए कि क्या मुझे तयारी करनी चाहिए अगर आप दिमाग से और अंतरात्मा से आपको लग रहा है कि हाँ मुझे सरकारी नोकरी की तयारी करनी है तो बालकों तयारी कीजिए और अगर आपको थोड़ा बहुत भी ऐसा लग रहा है कि नहीं मेरा सेलेक्शन नहीं होगा मैं तयारी नहीं करूँ तो अपने मोटिवेशन को बढ़ाईए आप सब कुछ कर सकते हो अगर आपने ठान लिया है तो आप अपने आपको और अपने परिवार वालों को अपने घर वालों को दोखा मत दो तयारी करने के लिए घर वाले जेपुर बेज रहे हैं या किसी और आसपास के सिटी में सहर में बेज रहे हैं आपकी इमानदारी आपके पास है आप इमानदारी से तयारी कीजिए सपलता एक दिन आपके कदम चुमेगी अगर अच्छा लगा हो तो दोस्तों से आप लाइक कीजिए और वीडियो को जदा से जदा सेर भी कीजिए ताकि अधिक बच्छों के पास अधिक स्टुडेंटों के पास जदा से जदा विदारतियों के पास ये वीडियो पहुंच सके और वो भी अपने केरियर के बारे में कुछ सोच सके सभी को धन्यवाद